नमस्कार, जय श्री कृष्णा। मैं राकेश SHIVANI ASTRO channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और जैसा कि आपको विदित है कि मैंने एक ज्योतिष ज्ञान के नाम से सीरीज चलाई है, जिसमें बिल्कुल स्टार्टिंग से लेके और एंड तक हम astrology पढ़ाएंगे। एंड तो हालांकि astrology का कुछ होगा नहीं, लेकिन फिर भी एडवांस तक पूरा astrology पढ़ाएंगे। और उन क्लासेस को अगर आप देखेंगे तो आप एक अच्छे ज्योतिष बन सकेंगे, ऐसा मेरा मानना है। तो अभी तक कुछ राशियों के बारे में मैंने बता दिया है कि जिनके स्वभाव कैसे होते हैं उन लगन वालों के, उन राशियों वालों के लिए। अभी उस चैप्टर पे हम लोग चल रहे थे। तो आज हम शुरू करेंगे कि मकर राशि वाले लोग या मकर लगन वाले लोग किस तरह के होते हैं, क्या चीज उनके लिए अच्छी होती है, क्या चीज उनके लिए अच्छी नहीं होती, क्या चीज उनको करनी चाहिए, क्या चीज उनको नहीं करनी चाहिए। तो ज्यादा समय वेस्ट ना करते हुए मैं स्क्रीन शेयर कर लेता हूं और आपको मकर लगन वालों के लिए मैं आपको बता देता हूं। तो मकर लगन वालों के लिए मेन चीज जो होती है मकर लगन या मकर राशि, देखिए इसके अंदर दो चीजें बड़ी इंपॉर्टेंट हैं। हम लगन लें या राशि लें, जैसे मैंने आपको पहले बताया कि लगन और राशि ये दो चीजें हैं। लगन तो आपका एक फिजिकल अपीयरेंस को दिखाता है, एक फिजिकल व्यक्तित्व को दिखाता है, और राशि जो है आपके मानसिक व्यक्तित्व को दिखाती है। तो इन दोनों में थोड़ा सा यही फर्क है कि एक आपका फिजिकल अपीयरेंस है, एक आपकी मानसिक व्यक्तित्व है, मानसिकता है आपकी, कैसी मानसिकता है। तो राशि दिखाती है आपकी मानसिकता कैसी है, और वो दिखाता है आपका कि आपके फिजिकल अपीयरेंस कैसी है आपकी, आप किस तरह से अपने आप को प्रस्तुत करते हैं, वो सब चीजें वो दिखाती है। तो इसमें आ, मैं आपको दिखाता हूं आज मकर लगन के बारे में, चूंकि धनु लगन के बारे में पहले ऑलरेडी हो चुका है, तो मकर लगन के बारे में मैं आपको बताऊंगा कि मकर लगन वाले लोगों की क्या हायर स्ट्रेंथ होती हैं, क्या लोअर स्ट्रेंथ होती हैं, और क्या क्या उनमें क्वालिटीज होती हैं, क्या क्या उनको अवॉइड करना चाहिए, क्या क्या उनको अपनाना चाहिए जिससे कि वो सब चीजें बहुत अच्छे तरीके से कर सकें। तो मकर लगन का हम लोग शुरू करते हैं। देखिए, शनि ग्रह को दो राशि दी गई हैं, हर ग्रह को दो दो राशियां दी गई हैं। इसी प्रकार शनि को भी दो राशि दी गई हैं, मकर और कुंभ। तो शनि ग्रह इसके स्वामी होते हैं मकर राशि के। सिंबल क्या है? आधा हिरण है, आधा मगरमच्छ है। देखने में सुंदर लगता है, मतलब हिरण का मुख है और नीचे से मगरमच्छ इनका सिंबल है मगर मकर राशि का। मकर आइडियल मैच साइन क्या है? वृश्चिक, कर्क और मीन, ये तीन राशि वाले लोग इनके लिए बहुत अच्छे होते हैं। इनसे इनकी वेवलेंथ बड़ी मैच करती है, इनसे इनकी मित्रता हो तो बहुत अच्छा रहता है। लकी परफ्यूम मस्क, मस्क ये लोग लगाएं अगर तो बहुत ही रेडी चेक मूड में रहेंगे, एनर्जेटिक रहेंगे, कूल एंड काम रहेंगे। तो मस्क नाम का परफ्यूम ये ले सकते हैं मार्केट से और उसको लगा सकते हैं।
लकी नंबर इनके छह, नौ और आठ होते हैं। लकी डेज इनके लिए फ्राइडे, ट्यूसडे, वेडनेसडे, सैटरडे होता है। सैटरडे के दिन ये इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। कोई भी इन्वेस्टमेंट करना चाहें तो सैटरडे का दिन इनके इन्वेस्टमेंट के लिए बहुत अच्छा होता है। लकी जैम, लकी जैम इनके लिए ब्लू सफायर नीलम पहने सोने में, सेकंड फिंगर में, राइट हैंड में, तो इनके लिए बड़ा शुभ होता है। अगर शनि पूर्ण योगकारी ग्रह आपकी कुंडली में है तब। लकी कलर इनके लिए क्या होता है? White, black, red and blue, ये इनके लकी कलर होते हैं। इनको येलो और क्रीम कलर थोड़ा नहीं अपनाना चाहिए, इससे अवॉइड करना चाहिए। अगर ये व्रत रखना चाहते हैं तो शनिवार का व्रत रख सकते हैं। शनिवार का दिन इनके लिए व्रत रखने के लिए बहुत अच्छा रहता है। पृथ्वी राशि है, मकर राशि जो होती है पृथ्वी राशि है। जैसे हमने बताया कि अग्नि, पृथ्वी, वायु, जल, चार तरह के इसमें वो है। एक पांच नौ अग्नि राशि, दो छह दस पृथ्वी राशि। तो पृथ्वी राशि है। पृथ्वी राशि का मतलब यह है कि सहनशील होना लोगों का, पेशेंस होना इन लोगों में होती है, स्थिरता होती है। मूवेबल राशि है, चर राशि है। चर राशि का मतलब यह है कि ये लोग बड़े चलायमान होते हैं। ऐसे लोग ऐसा काम पसंद करते हैं जिसके अंदर थोड़ा घूमना फिरना पड़े, स्थिर रह के बैठना या बैठ के काम करना इनको थोड़ा कम पसंद होता है। पृष्ठोदय राशि होती है, जैसे हमने बताया आपको राशि जो है कुछ नहीं, वो तारों का समूह है। तो तारों में जैसे जैसे प्रकाश आता है, तो जैसे पीछे से प्रकाश आना शुरू होता है तारों के समूह के अंदर, तो उसको पृष्ठोदय राशि बोलते हैं। दक्षिण दिशा है, दक्षिण दिशा में इनके लिए बहुत सुटेबल होती है। माघ का महीना कहने का मतलब यह है कि सूर्य भगवान पंद्रह जनवरी से पंद्रह फरवरी के बीच में मकर राशि में रहते हैं, उसे माघ का महीना बोलते हैं। आप जानते हैं मकर संक्रांति भी आपकी बहुत फेमस त्योहार है, तो उस दिन सूर्य मकर राशि में प्रवेश करते हैं। इन लोगों की भी कुछ पॉजिटिव स्ट्रेंथ है, कुछ लोअर स्ट्रेंथ है। लोअर स्ट्रेंथ पे ये काम करें तो उनको भी पॉजिटिव स्ट्रेंथ में चेंज कर सकते हैं और ये अपने आप में कंप्लीट मनुष्य बन सकते हैं, कंप्लीट जातक बन सकते हैं। बहुत व्यवहारिक होते हैं, इनमें ये सबसे बड़ी बात है कि मोस्ट प्रैक्टिकल होते हैं। जीवन के दुखों के प्रति थोड़ा कठोर होते हैं, दृढ़ इच्छा शक्ति वाले होते हैं। ये में बहुत अच्छी होती है कि इनके अंदर विल पावर जो होती है इनकी बहुत स्ट्रांग होती है। महत्वाकांक्षी होते हैं, एम्बिशियस होते हैं, बहुत दृढ़ निश्चयी होते हैं, कमिटमेंट करने वाले होते हैं, चीज़ों को कमिट करके काम करते हैं। अच्छा आयोजन कौशल, किसी भी इवेंट मैनेजमेंट में बड़ा अच्छा कौशल इनका रहता है, आयोजन बड़ा अच्छा करते हैं उसका। कोई मीटिंग करनी हो या कोई इवेंट को मैनेज करना हो, इवेंट करवानी हो, तो उसके लिए ये लोग बहुत सक्सेसफुल रहते हैं, मकर लगन वाले या मकर राशि वाले। विश्वसनीय होते हैं, इनके ऊपर आप विश्वास कर सकते हैं, ट्रस्टेड होते हैं, बहुत सावधान रहने वाले होते हैं। ऐसे ही नहीं कि किसी के ऊपर भी विश्वास करना ये लोग, इनके ऊपर आप विश्वास कर लीजिए, बट ये आसानी से किसी को विश्वास नहीं करते, बहुत सावधान रहते हैं, विवेकपूर्ण होते हैं, डिसिप्लिन्ड होते हैं, अनुशासित होते हैं, धैर्यवान होते हैं, मेहनती होते हैं, दूर तक देखने वाले होते हैं, दूरदर्शी जिनको बोलते हैं, टेलीस्कोपिक व्यू रहता है लोगों का। कोमल होते हैं, अच्छी सहन शक्ति होती है, बातूनी होते हैं, सतर्क तो हमने जैसे बताया कि आपको सावधान रहने वाले होते हैं, सहानुभूति सहानुभूतिपूर्ण होते हैं, उदार होते हैं, जोशीले होते हैं, परिस्थितियों को अपने अनुसार बैठा देते हैं, परिस्थिति के साथ जो है तालमेल बैठाने की कला इनमें आती है, परोपकारी हैं, दूसरे लोगों का उपकार करना ये चाहते हैं। लेकिन इन सब अच्छाइयों के बावजूद कुछ इनमें लोअर स्ट्रेंथ भी है। वो क्या है? ठंड से इन लोगों को एलर्जी होती है, मौसम चेंज जब भी होता है तो इन लोगों को अक्सर एलर्जी हो जाती है, तो वो थोड़ा मौसम चेंज जब हो तो ध्यान रखिए। प्रतिशोधी होते हैं, किसी की बात का बुरा मान जाते हैं तो मतलब कोशिश करते हैं कि उसको भी आ, ऐसी कोई बात कहें जिससे उसको हर्ट हो, उसको भी बुरा लगे। थोड़े निर्दयी होते हैं, तो ये एक इनमें प्रॉब्लम रहती है कि निर्दयी ना बने, अपने आप में थोड़ा दयावान रहें तो अच्छा रहेगा। कठोर होते हैं, निर्दयी हैं तो इसलिए मतलब कठोर भी हैं, निराशावादी होते हैं, पैसिमिस्टिक होते हैं, दुखों से जल्दी घबरा जाते हैं। कोई दुख आ गया तो उसके बारे में सोचने लगते हैं कि ये कैसे होगा, अब क्या होगा, तो पैसिमिस्टिक होते हैं। अगर ये इसको, इस पैसिमिज्म को ऑप्टिमिज्म में चेंज कर लें तो बहुत अच्छा बन जाता है। अधिक काम करने वाले होते हैं, दिखावा बहुत चाहते हैं, दिखावा इनके अंदर बहुत ज्यादा होता है और दिखावे पे ये अपना पैसा बहुत खर्च कर देते हैं, अननेसेसरी एक्सपेंडिचर कर देते हैं दिखावे के लिए। आलसी स्वभाव होता है थोड़ा, वात रोग से पीड़ित होते हैं, थोड़े अहंकारी होते हैं, आलोचनात्मक दृष्टिकोण रखते हैं, आलोचना करने में माहिर होते हैं लोगों की, संतुष्ट नहीं होते आसानी से। ये थोड़ी प्रॉब्लम इनके अंदर होती है। इनको ठीक कर लें तो ये बहुत अच्छे जातक बन सकते हैं। इनके बारे में शास्त्रों में एक श्लोक वर्णित है जिसमें लिखा है, मृगवदने लग्नस्थे क्रयगामा भीरुरेन वृश्य वातय व्याधि भ्रातय प्रदीप्तम चक्षु तुंग्रो संन्यास चाहत धीरे विचक्षण क्लेशे पुत्र वनस्पति प्रिय कृपयालु सत्य सपनो वदान्यो सुमुगोलस। इस श्लोक में इनकी हायर स्ट्रेंथ और लोअर स्ट्रेंथ दोनों बताई गई हैं। इसके अनुसार बताया गया है कि मकर लगन में उत्पन्न जातक थोड़ा डरपोक प्रवृत्ति का होता है, वायुजनित रोग की संभावना उसमें होती है, अल्प संतति होती है, संतान बहुत ज्यादा नहीं होती उनकी, धैर्यवान होते हैं, विभिन्न कलाओं विज्ञान के जानकार होते हैं, पढ़ा लिखा आदमी होता है, सुपठित व्यक्ति होते हैं, सत्यप्रिय होते हैं। जातक में आलस की संभावना रहती है कि वो आलसी हो, ऊंची योजनाएं बनाने वाले होते हैं। इन्हें ना छेड़ो तो शांत रहते हैं और छेड़ो तो फिर छोड़ते नहीं है। व्यर्थ का खर्चा करते हैं, जैसे पीछे बताया था इसके अंदर कि दिखावे में बहुत खर्च करते हैं और अपनी क्षमता के अनुसार परिणाम नहीं मिलता तो ये थोड़े डिप्रेस भी हो जाते हैं, पेसिमिस्टिक भी हैं, नहीं तो हम जानते ही हैं, तो ये डिप्रेस हो जाते हैं। वाणी पर कंट्रोल ना होने से नुकसान उठाना पड़ता है इनको। कई बार ऐसी वाणी ये बोल जाते हैं जिसकी वजह से इनका काम खराब हो जाता है, तो ये इनको ध्यान रखना चाहिए। पॉलिटिकल होते हैं, एक्टर होते हैं, रंग बदलने वाले माहिर होते हैं और जहां भी अपना पक्ष कमजोर देखेंगे तो अपने आप को चेंज कर लेंगे। ये इनके अंदर खास बात होती है। तो ये ध्यान रखना चाहिए मकर लगन वाले या मकर राशि वाले लोगों को कि कैसे अपनी चीजों को इम्प्रूव कर सकते हैं। तो आशा करता हूँ ये आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो काइंडली लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। और इसके अलावा हम लोग एडवांस astrology क्लास स्टार्ट करने जा रहे हैं। जो लोग भी इंटरेस्टेड हो दिए गए नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। कुंडली प्रैक्टिस की क्लास भी हम लोग करते हैं, जो लोग भी इंटरेस्टेड हो संपर्क कर सकते हैं दिए गए नंबर के ऊपर। बस मैं आपसे यही कहूंगा, काइंडली लाइक कीजिएगा, मोटिवेशन बढ़ता है। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण। नमस्कार।